Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिकन की बहुत शानदार रेसिपी, चिकन कढ़ाई रेसिपी, जो कि बहुत टेस्टी बनके तैयार होगा और बहुत ही इजी बन जाएगा। अगर आप इसको एक बार बनाएँगे तो आपका मन करेगा आप इसको बार बार बनाएँ और बार बार खाएँ। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ मैंने इसको कैसे बनाया है। सबसे पहले मैंने ली है एक कढ़ाई। ऑब्वियसली कढ़ाई में बनेगा तो इसलिए karahi chicken है और इसको मैं रखूँगी गैस पर और फ्लेम ऑन करूँगी और मैं इसमें half half cup of oil के ऐड करूँगी। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद मैं अपना चिकन इसमें फ्राई करूँगी। चिकन जब तक फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता, इस पॉइंट पर हम इसको फ्राई करेंगे। कलर चेंज होने तक हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए चिकन का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें कर्ड ऐड करेंगे हाफ कप। हमने वन कप कर्ड लिए जिसमें से हाफ कप कर्ड हम इसमें ऐड करेंगे। और इसको अच्छे से कर्ड में कुक करेंगे। जब ये कुक थोड़ा सा कुक हो जाए इसमें मैं अपने टोमेटो ऐड करूँगी। आप चाहें तो टोमेटो को कट कर कर पील कर कर भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़े सॉफ्ट थे तो मैंने ऐसे ही डाल दिए हैं और थोड़ी सी ग्रीन चिली मैंने स्लिट कर कर इसमें डाली है। और इसको थोड़ी देर हम कुक करेंगे जब तक टमाटो सॉफ्ट नहीं हो जाते। उसके बाद हम इसके ऊपर से जो छिलके हैं वो हटा देंगे। देखिए मैं अपने नाइफ़ की हेल्प से मैं इसके ऊपर से सारे जो छिलके वो हटा दूँगी। इससे पहले मैं इसमें सॉल्ट ऐड करूँगी ताकि टोमेटो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। टोमेटो के साथ हमेशा सॉल्ट डाला जाता है ताकि टोमेटो सॉफ्ट हो जाए। और ये देखिए मैं इसकी हेल्प से इसको पूरा पील कर ले रही हूँ। कई बार आपको खाना बनाने की जल्दी होती है तो आप ऐसे ही टोमेटो इसमें डाल सकते हैं। कट करने का टाइम नहीं होता तो मैंने ऐसे ही इसमें डाल दिए हैं। अगर आप चाहें तो आप कट करके भी डाल सकते हैं। मुझे थोड़ी जल्दी बनाना था कढ़ाई इसलिए। फिर मैं इसको ढककर कुक करूँगी। जब मैं खोलूँगी तो देखिए मेरे टोमेटो कितने सॉफ्ट हो गए हैं। मैं इसे स्पून की हेल्प से अच्छे से मैश कर लूँगी।
मैश तो आपको करना है, पर इतना तेज़ आपको स्पून इसमें नहीं चलाना है कि चिकन जो है वो टूट जाए। चिकन को टूटने नहीं देना है, आराम आराम से आपको इसमें मैश करना है। फिर मैं इसमें chop ginger and garlic add करूँगी। ये मैंने one tablespoon one tablespoon लिया है, बोथ are equal. अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी, जिसमें मैंने one teaspoon red chilli powder लिया है, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर लिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है और हाफ़ टी स्पून मैंने ज़ीरा पाउडर लिया है। और इसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्च यानी कि रेड चिली पाउडर लिया है वन टीस्पून। और क्या कहते हैं इसमें गरम मसाला मैंने वन टीस्पून लिया है। और इसके अंदर मैं हाफ़ टी स्पून चाट मसाला ऐड करूँगी। ये चिकन मेरा तकरीबन वन के जी के अराउंड था, तो इसमें मैंने ये इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं। आप इसे कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। फिर मैंने इसके अंदर ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड किया है, जो हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है। फिर मैंने वन कप जो कर्ड ली थी, जिसमें से हाफ़ कप मैंने स्टार्टिंग में डाल दी थी और हाफ़ कप आप इस पॉइंट पर ऐड करिए और इसको अच्छे से भून लेंगे। ये भुन भुन के पूरा इसके अंदर ऊपर ऑयल आ जाएगा और फिर आप इसके अंदर ग्रीन चिली स्लिट करके ऊपर से डाल देंगे। और फिर मैंने इसके अंदर फेनुग्रीक पाउडर डाला है, वन टीस्पून फुल डाला है मैंने, क्योंकि बिना फेनुग्रीक यानी कि मेथी की पाउडर्स के बिना आप कढ़ाई नहीं बना सकती, क्योंकि कढ़ाई की जान होती है ये। आप मेथी ज़रूर डालिए। उसके बाद मैंने इसमें जिंजर अदरक कट करके ऊपर से डाली है। फिर मैंने इसमें एक नींबू का रस ऊपर से डाल दिया है। इसमें हम कोरिएंडर, ग्रीन कोरिएंडर भी ऐड करेंगे इस पॉइंट पर। मेरे पास इस टाइम नहीं है तो मैंने नहीं डाला है, आपके पास अगर हो तो आप इसमें ज़रूर डालिए, उससे एक अलग सी ही खुशबू आती है। ये देखिए मेरी कढ़ाई बनकर बिल्कुल रेडी है। अब आप इसको ज़रूर बनाएं, ये बहुत टेस्टी बनी है, यकीन मानिए इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अगर आप इसको एक बार बनाएंगे तो आपका मन करेगा आप इसे बार बार बनाएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, दुआओं में याद रखिए। तब तक के बाय बाय।